हेलो बच्चों, welcome in my YouTube channel Physics Junction. आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं परावैद्युत पदार्थों के बारे में। तो देखते हैं बच्चों कि ये परावैद्युत पदार्थ क्या होते हैं। वे पदार्थ जो स्वयं में से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देते, लेकिन ये विद्युतीय प्रभावों को प्रदर्शित करते हैं, तो इन पदार्थों को बच्चों परावैद्युत पदार्थ कहा जाता है। अगर मैं बात करूं परावैद्युत पदार्थों के उदाहरण की, तो बच्चों वो होते हैं एबोनाइट है, मोम, कागज, इसके अलावा अभ्रक, ये सारे के सारे परावैद्युत पदार्थों के उदाहरण हैं। और बच्चों परावैद्युत पदार्थों के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अभाव होता है। अब अपन बात करते हैं कि परावैद्युत पदार्थों के प्रकार कितने हैं। तो बच्चों परावैद्युत पदार्थ मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। पहला है ध्रुवीय परावैद्युत और दूसरा होता है अध्रुवीय परावैद्युत। सबसे पहले हम पढ़ते हैं बच्चों ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थों के बारे में। वे पदार्थ जिनके अणुओं के धनावेश का केंद्र तथा ऋणावेश का केंद्र संपाती नहीं होते, वो तो है बच्चों कौन से? ध्रुवीय परावैद्युत। और वे पदार्थ जिनके अणुओं के धनावेश का केंद्र और ऋणावेश का केंद्र संपाती होते हैं, वो कहलाते हैं बच्चों अध्रुवीय परावैद्युत। अब इन बातों को समझिए आप बड़े ध्यान से। बच्चों जो भी पदार्थ है वो छोटे-छोटे अणुओं से मिलकर के बनता है, और हमें ये पता है बच्चों अणु के पास में पॉजिटिव भी होंगे और नेगेटिव भी होंगे। अगर उन अणुओं के पॉजिटिव और नेगेटिव संपाती है तो कौन से हो जाएंगे बच्चों वो अध्रुवीय परावैद्युत। मतलब वो एक ही जगह पर है अगर पॉजिटिव और नेगेटिव, तो वो कहलाएंगे अध्रुवीय परावैद्युत। और बच्चों अगर वो संपाती नहीं है तो वो कौन से कहलाएंगे? ध्रुवीय परावैद्युत। आइए देखते हैं इन पूरी बातों को, इनका मतलब क्या है। देखिए बच्चों ध्रुवीय परावैद्युत के लिए मैं केस फर्स्ट की बात करता हूं, जब बाह्य विद्युत क्षेत्र अनुपस्थित हो, जब बाह्य विद्युत क्षेत्र अनुपस्थित हो। ये बच्चों मैं एक परावैद्युत पदार्थ बना रहा हूं। बच्चों इस परावैद्युत पदार्थ को हमने बाह्य विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में रख रखा है, तो इसके अंदर जो अणु है ना वो इरेगुलर होंगे, अव्यवस्थित तरीके से कुछ इस तरीके से रहेंगे, है ना। कोई यूं पड़ा है, कोई इस तरीके से रखा हुआ है, मतलब उनकी कोई व्यवस्था नहीं होगी।
यूं इस तरीके से बच्चों अव्यवस्थित रूप से सारे के सारे जो अणु हैं वो इस पदार्थ में रहेंगे। जैसा कि हमें पता है कि जो ध्रुवीय पराविद्युत होते हैं ना, इनके अंदर पॉजिटिव का केंद्र और नेगेटिव का केंद्र जो है वो संपाती नहीं होते हैं। मतलब ये होगा बच्चों कि इनके पॉजिटिव और नेगेटिव का जो केंद्र है वो कुछ दूरी पर होंगे। जैसे कि नेगेटिव यहां पर है तो पॉजिटिव यहां होगा। इस तरीके से बच्चों ये संपाती नहीं होंगे, बिल्कुल भी संपाती नहीं है, ये इस तरीके से रहेंगे। तो जैसा कि बच्चों हम यहां पर देख पा रहे हैं कि ध्रुवीय पराविद्युत पदार्थों का प्रत्येक अणु जो है वो एक द्विध्रुव की तरह लग रहा है। देखिए द्विध्रुव की कंडीशन में बच्चों क्या होता है कि समान परिमाण और विपरीत प्रकृति के आवेश थोड़ी सी दूरी पर व्यवस्थित होते हैं। वैसे ही देखिए यहां पर इस ध्रुवीय पराविद्युत का हर एक अणु को जब आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें भी नेगेटिव और पॉजिटिव बिल्कुल थोड़ी सी दूरी पर रखे हुए हैं, है ना। तो इसके अंदर प्रत्येक जो अणु है बच्चों, इसके अंदर प्रत्येक अणु किसके रूप में आ जाता है, एक द्विध्रुव के रूप में आ जाता है। किसके रूप में आ जाता है बच्चों? द्विध्रुव के रूप में आ जाता है। और ध्रुवीय पराविद्युत पदार्थों के प्रत्येक अणु का हम क्या ज्ञात कर सकते हैं? द्विध्रुव आघूर्ण ज्ञात कर सकते हैं। क्या ज्ञात कर सकते हैं बच्चों? द्विध्रुव आघूर्ण। देखिए यहां पर हर एक अणु के लिए द्विध्रुव आघूर्ण का मान ज्ञात कर सकते हैं अपन। इनके अंदर हमें आवेश का मान मिल जाएगा और उनके बीच की अगर दूरी ज्ञात कर पाएं तो हमें हर एक अणु के लिए द्विध्रुव आघूर्ण का मान भी ज्ञात कर पाएंगे। और बच्चों इन ध्रुवीय पराविद्युत पदार्थ के ये जो अणु अव्यवस्थित है, इसका कारण क्या होता है? अव्यवस्थित होने का जो कारण है, अव्यवस्थित होने का कारण, तो बच्चों इनके अव्यवस्थित होने का कारण होता है तापीय ऊर्जा। इनके पास में तापीय ऊर्जा होती है जिसके कारण ये सारे के सारे यहां पर क्या रहते हैं, इस तरीके से अव्यवस्थित रूप से रहते हैं। लेकिन बच्चों एक चीज यहां पर ध्यान देने वाली यह है कि हम अगर इस पूरे पदार्थ के लिए द्विध्रुव आघूर्ण का मान ज्ञात करें तो वो वैल्यू हमेशा कितनी आएगी, वो वैल्यू आएगी बच्चों पी नेट की वैल्यू जीरो आएगी। इनके हर एक अणु के लिए तो द्विध्रुव आघूर्ण का मान होगा कुछ न कुछ, लेकिन इस पूरे के लिए पी नेट की वैल्यू कितनी रहने वाली है, वो जीरो रहने वाली है। अब बच्चों मैं चलता हूं अध्रुवीय पराविद्युत की ओर। अगर बच्चों इनको हम बाह्य विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में रखते हैं तो वहां पर देखिए आपको कैसा रिजल्ट मिलेगा बच्चों। मान लीजिए ये एक अध्रुवीय पराविद्युत पदार्थ है, आपने इसको विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में रख रखा है, मतलब वहां पर किसी भी प्रकार का विद्युत क्षेत्र नहीं है। तो उस कंडीशन में हम लोग बच्चों क्या देखते हैं कि इन पदार्थों के धनावेश का केंद्र और ऋणावेश का केंद्र संपाती होता है, कुछ इस तरीके से, देखना ध्यान से।
संपाती होने को बच्चों आप दो तरीके से समझा सकते हो। चाहे तो आप यूं बता दीजिए कि पॉजिटिव और नेगेटिव का केंद्र एक ही जगह पर है, चाहे आप बच्चों यूं भी बता सकते हो पॉजिटिव और नेगेटिव। अपन सेकंड केस से चलते हैं, कुछ इस तरीके से दिखाते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव है वो एक ही जगह पर है। जब बच्चों पॉजिटिव और नेगेटिव का केंद्र जो है वो संपाती है तो उस कंडीशन में क्या है, पॉजिटिव और नेगेटिव एक ही जगह पर है, तो क्या वहां पर हम लोग द्विध्रुव आघूर्ण का मान ज्ञात कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो इनके लिए प्रत्येक अणु के लिए, इनके प्रत्येक अणु का द्विध्रुव आघूर्ण, प्रत्येक अणु का द्विध्रुव आघूर्ण है कितना होगा, शून्य होगा। और पी नेट की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी बच्चों, शून्य हो जाएगी। इन हर एक अणु के लिए द्विध्रुव आघूर्ण भी जीरो है और इस पूरे पदार्थ के लिए पी नेट की वैल्यू भी कितनी है बच्चों, वो भी जीरो आएगी। ये तो बात है बच्चों कि जब बाह्य विद्युत क्षेत्र अनुपस्थित हो, मतलब बाह्य विद्युत क्षेत्र है ही नहीं। अगर इसके बाद में बच्चों हम केस सेकंड पर बात करें कि जब बाह्य विद्युत क्षेत्र उपस्थित हो, जब बाह्य विद्युत क्षेत्र उपस्थित हो, इस कंडीशन को समझना बहुत ही शानदार है बच्चों। अगर हम क्या करें, इसी पराविद्युत पदार्थ को, ध्रुवीय पराविद्युत पदार्थ को किसी विद्युत क्षेत्र के अंदर रख दे बच्चों, किसी विद्युत क्षेत्र के अंदर रख दिया, मान लीजिए यहां पर एक विद्युत क्षेत्र था ई वेक्टर, और हमने इस विद्युत क्षेत्र के अंदर इसी ध्रुवीय पराविद्युत पदार्थ को उठा करके रख दिया, तो इस कंडीशन में देखना बच्चों क्या होगा कि ये जो द्विध्रुव जो है इसके अंदर देखिए जितने भी अणु थे वो सारे के सारे किसके रूप में थे, द्विध्रुव के रूप में थे। तो ये जो बच्चों द्विध्रुव है वो विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित होने का प्रयास करेंगे। इस बात को समझिए आप। देखिए इससे पहले भी बच्चों हम लोग पढ़ करके आ चुके हैं कि अगर इस दिशा के अंदर विद्युत क्षेत्र है और विद्युत क्षेत्र में अगर हमने एक द्विध्रुव रखा था, एक द्विध्रुव रखा था, ये नेगेटिव क्यों था, ये पॉजिटिव क्यों था, तो बच्चों ये जो द्विध्रुव है वो क्या करता था कि वो उस पर एक टॉर्क्यू उत्पन्न हो जाता था, एक बल आघूर्ण उत्पन्न हो जाता था, जो कि इसको क्या प्रयास करता था, इस विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित करने का प्रयास करता था। और बच्चों हम देखते थे कि कुछ देर बाद में ये साम्यावस्था में आ जाता था, मतलब कि इस द्विध्रुव को यहां पर विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित कर देता था। वैसे ही कंडीशन बच्चों यहां पर अप्लाई होगी। अब क्या होंगे, ये जो द्विध्रुव है सारे के सारे वो प्रयास करने लगेंगे विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित होने का। और बच्चों हम जितना ज्यादा ई की वैल्यू को इंक्रीज करेंगे, मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को जितना ज्यादा बढ़ाएंगे, उतने ही ज्यादा अणु क्या होंगे, वो इस विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित होंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमने ई वेक्टर की वैल्यू को बढ़ाया तो बच्चों उसके कारण क्या होगा कि यहां पर, यहां पर इस तरीके से कुछ सारे के सारे जो अणु हैं वो क्या हो जाएंगे बच्चों, वो विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित हो जाएंगे। सारे के सारे अणु विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित हो जाएंगे कुछ इस तरीके से बच्चों, है ना। अब एक चीज ध्यान रखने वाली बात यहां पर यह है कि वैसी ही कंडीशन बनेगी जो हम लोग पहले पढ़ करके आ चुके हैं। पॉजिटिव जो होगा इन सभी अणुओं का वो ई वेक्टर की तरफ होगा, ई वेक्टर की दिशा में होगा, और नेगेटिव जो है वो विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में होगा। जैसा कि कुछ यहां बना था बच्चों, पॉजिटिव जो था वो ई वेक्टर की दिशा में था और नेगेटिव है वो विपरीत दिशा में है, क्योंकि हम जानते हैं कि ई वेक्टर की जो दिशा है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है, वो पॉजिटिव से किधर की ओर होती है, नेगेटिव की तरफ होती है। तो बच्चों नेगेटिव की तरफ तो पॉजिटिव रहेगा और पॉजिटिव की तरफ नेगेटिव रहेगा, कुछ ऐसा सीन बन जाएगा बच्चों। हालांकि यहां पर ध्रुवीय परावैद्युतों के पास पहले भी कुछ ना कुछ क्या था, प्रत्येक अणु के पास द्विध्रुव आघूर्ण तो था, लेकिन वो व्यवस्थित नहीं था। अब देखिए यहां पर जब हमने इन ध्रुवीय पराविद्युत पदार्थों को विद्युत क्षेत्र में रखा है, उस कंडीशन में यहां पर क्या हो जाता है बच्चों, यहां पर द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हो जाता है। क्या प्रेरित हो जाता है? द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हो जाता है, प्रेरित हो जाता है। और बच्चों द्विध्रुव आघूर्ण के प्रेरित होने की घटना को क्या बोलते हैं हम? ध्रुवण बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? ध्रुवण बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा, जब हमने किसी भी पराविद्युत पदार्थ को विद्युत क्षेत्र में रखा है तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में यह होगा कि इस पदार्थ के अंदर एक प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न हो जाता है और इसी घटना को हम क्या बोलते हैं बच्चों, ध्रुवण बोलते हैं। ऐसा ही सीन बच्चों अध्रुवीय पदा-, पराविद्युत पदार्थों के साथ भी होगा। जब हम लोग इस अध्रुवीय पराविद्युत पदार्थ, ठीक है, इसी पदार्थ को हम लोग कहां रखेंगे बच्चों, बाह्य विद्युत क्षेत्र के अंदर जब रखेंगे ना, यहां पर एक बाह्य विद्युत क्षेत्र हम मान लेते हैं, ये रहा, ये एक बाह्य विद्युत क्षेत्र है और इसमें बच्चों हमने अध्रुवीय पराविद्युत पदार्थ को रखा, तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, यहां भी कुछ इसी तरीके का सीन हो जाएगा। पहले तो क्या थे, पॉजिटिव और नेगेटिव के जो केंद्र थे बच्चों वो संपाती थे, अब ऐसा नहीं होगा, अब वो संपाती नहीं रहेंगे। अब बच्चों क्या होगा, वो अलग-अलग हो जाएंगे। जो पॉजिटिव केंद्र है वो तो बच्चों किधर जाएगा, पॉजिटिव केंद्र तो चला जाएगा विद्युत क्षेत्र की दिशा में, और नेगेटिव है वो कहां चला जाएगा, विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में। पॉजिटिव यहां रहेगा, नेगेटिव यहां, कुछ इस तरीके का सीन क्रिएट हो जाएगा। तो यहां से देखिए आपको क्या समझ में आया, यहां से कि जब कोई भी चाहे ध्रुवीय पराविद्युत था चाहे अध्रुवीय पराविद्युत है, जब उनको विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में हमने रखा था तो वो कुछ इस तरीके से रखे हुए थे, इस तरीके का उनका बिहेव था। हम देखते हैं कि यहां पर किसी भी प्रकार का कोई मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो हम कह पाएंगे कि चाहे वो कौन सा भी पराविद्युत पदार्थ है, खुद में से विद्युत धारा को नहीं बहने देगा क्योंकि उसके पास कोई भी मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं है। लेकिन जब उन, हमने उनको विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में रखा इन दोनों ही पदार्थों को, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने विद्युतीय प्रभाव प्रदर्शित किया। देखिए यहां पर वो संरेखित होने का प्रयास कर रहे हैं, यहां भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो हम ये बोल सकते हैं कि पराविद्युत पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो खुद में से विद्युत धारा को नहीं प्रवाहित होने देते, लेकिन वो विद्युतीय प्रभावों को प्रदर्शित करते हैं, जैसा कि यहां पर बच्चों हो रहा है। और कुछ एक चीजें और ध्यान देने वाली है, उनके बारे में भी अब हम बात करेंगे। इसके बाद में बच्चों हम बात करते हैं ध्रुवण के बारे में कि जब किसी पराविद्युत पदार्थ को बाह्य विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो पदार्थ में परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हो जाता है। यह घटना ध्रुवण कहलाती है। अभी आपने क्या देखा बच्चों, जब हमने ध्रुवीय पराविद्युत और अध्रुवीय पराविद्युत को विद्युत क्षेत्र में रखा तो वहां पर उनके अणु जो थे वो विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित हो रहे थे। तो और बच्चों यहां पर क्या होगा, इनके अंदर हर एक अणु के लिए क्या ज्ञात कर सकते हैं, हर एक अणु के अंदर एक प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न हो जाता है। मतलब इस पूरे पदार्थ में भी क्या हो जाएगा, एक द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हो जाएगा। किसके कारण प्रेरित हो रहा है, वो विद्युत क्षेत्र के कारण प्रेरित हो रहा है। तो इस घटना को हम ध्रुवण कहते हैं। बहुत ही सिंपल सी बात है कि कोई भी पराविद्युत पदार्थ है, चाहे वो ध्रुवीय है चाहे अध्रुवीय है, उनको हम जब बाह्य विद्युत क्षेत्र में रख रहे हैं तो पदार्थ में एक परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हो रहा है। बस यही घटना ध्रुवण है। फिर बच्चों आता है कि रेखीय समदेशिक पराविद्युत पदार्थ कौन से होते हैं। ऐसे पराविद्युत पदार्थ जिनमें प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण बाह्य विद्युत क्षेत्र की दिशा में तथा उसके समानुपाती होता है। बात को समझना बच्चों, कोई भी पराविद्युत पदार्थ है उनमें जो प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण है, जो बच्चों यहां पर विद्युत क्षेत्र में इन पदार्थों को रखने से जो द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हुआ है वो, वो विद्युत क्षेत्र की दिशा में होना चाहिए और उसके समानुपाती होना चाहिए। बिल्कुल बच्चों, जो द्विध्रुव आघूर्ण जो होता है उसकी दिशा कहां होती है, इस बात को समझिए आप।
द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा कौन सी होती है बच्चों? द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा होती है, कोई भी जो द्विध्रुव है ना, मान लीजिए यहां पर नेगेटिव क्यू है, यहां पर पॉजिटिव क्यू है, तो बच्चों जो पी वेक्टर है उसकी दिशा हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होगी। ऐसा ही तो यहां पर है। देखिए अगर इन सभी अणुओं को मैं द्विध्रुव मानूं तो बच्चों इनकी दिशा कौन सी है, इन, इन द्विध्रुवों के लिए द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा कौन सी होगी? वो भी तो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होगी। तो ये रहा नेगेटिव, ये रहा पॉजिटिव, तो नेगेटिव से पॉजिटिव किसकी दिशा हो जाएगी? पी की दिशा हो जाएगी। मतलब किसकी दिशा? द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा। तो बच्चों पी की दिशा ई की दिशा के अंदर है ना, बिल्कुल है, पी की दिशा ई की दिशा के अंदर है, मतलब द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा में है। और मैंने ये भी बताया था कि जितना मैं ई वेक्टर की वैल्यू को बढ़ाऊंगा उतना ही क्या होंगे, ये अणु जो है वो विद्युत क्षेत्र की दिशा में संरेखित होंगे। तो ऐसे पदार्थ, ऐसे पराविद्युत पदार्थ जिनके अंदर प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण का मान बाह्य विद्युत क्षेत्र मतलब ई वेक्टर की दिशा में हो और उसके समानुपाती हो, उन पदार्थों को हम बोलते हैं रेखीय समदेशिक पराविद्युत पदार्थ। उसके बाद में बात आती है बच्चों ध्रुवण सदिश के बारे में कि ये ध्रुवण सदिश क्या होता है। एक्चुअल में मैंने आपको बताया था ध्रुवण घटना किसकी है, ध्रुवण घटना ही बच्चों द्विध्रुव आघूर्ण के प्रेरित होने की है, है ना। तो इसी चीज को पी वेक्टर को ही हम ध्रुवण सदिश बोल देते हैं कि पराविद्युत पदार्थों के एकांक आयतन में उत्पन्न द्विध्रुव आघूर्ण, कोई भी पराविद्युत पदार्थ है बच्चों उसके एकांक आयतन में कितना, कितना प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण हुआ है, कितना द्विध्रुव आघूर्ण प्रेरित हुआ है, उसी चीज को हम क्या बोलते हैं, ध्रुवण सदिश कहते हैं। ध्रुवण सदिश को बच्चों पी वेक्टर से रिप्रेजेंट किया जाता है और पी वेक्टर जो है वो किसके समानुपाती होता है, ई वेक्टर के समानुपाती होता है। अगर मैं यहां से ये समानुपाती का चिन्ह हटाऊं तो बच्चों यहां पर एक ये कांस्टेंट आ जाता है, इसे क्या बोला जाता है, इसे हम काई बोलते हैं वैसे, ठीक है। ये प्रदर्शन चिन्ह जो है वो तो काई का है, लेकिन यहां पर इसे कहा जाता है विद्युत प्रवृत्ति, यहां पर इसे बोला जाता है विद्युत प्रवृत्ति, जो किसी भी पराविद्युत पदार्थ की ध्रुवणता का माप होता है। ये जो विद्युत प्रवृत्ति है वो किसी भी पराविद्युत पदार्थ के ध्रुवणता का माप है। तो बच्चों ये जो टॉपिक है इसके अंदर आपको मैंने करवाया है पराविद्युत पदार्थ क्या होते हैं, उसके प्रकार क्या होते हैं। तो इस पूरे लेक्चर के जो नोट्स है बच्चों आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेंगे, pdf फाइल के अंदर, हिंदी मीडियम में भी मिलेंगे और English मीडियम के अंदर भी मिलेंगे, दोनों की अलग-अलग pdf होगी। तो बच्चों इस, इन नोट्स को आप गूगल ड्राइव के अंदर डाउनलोड कर पाओगे। उससे पहले बच्चों आप जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे आने वाली जितनी भी वीडियोज है वो आपको आसानी से मिल पाए। Thank you बच्चों।